आखिर मैं ये क्या देख रहा हूँ, ठीक से पाँच मिनट भी नहीं हुए मिले हुए इन दोनों को, और भाई ये लोग दोनों वॉशरूम की ओर रवाना होने के लिए तैयार हो गए। मैंने ट्रेलर रिव्यू में ही कह दिया था कि ये सीरीज हद से ज़्यादा बेकार होने वाली है, तो लो आज प्रूफ भी हो गया। तो आज हम लोग करने वाले हैं Train Web Series की रिव्यू जो Ullu ऐप की है। इस सीरीज के कास्ट में आप लोगों को फरमान हैदर देखने को मिलेंगे, फिर आती हैं Jelia Christopher and the last is Pooja Ashok Kumar. और इस सीरीज को 17 दिसंबर मतलब आज ही रिलीज कर दी गई है Ullu के प्लेटफॉर्म पर। अगर मैं इस सीरीज को एक लाइन में एक्सप्लेन करके बताऊं तो ये जो सीरीज है वो हद से ज्यादा बेकार है। मुझे यहाँ पे कुछ भी अच्छा नहीं लगा इस सीरीज में, ना तो इसकी स्टोरी अच्छी है, ना ही स्टार कास्ट और ना ही स्टार कास्ट की एक्टिंग। कहना साफ है, इस सीरीज से कोई ज्यादा उम्मीदें लगाए बैठा है तो भाई अपने उम्मीदों पर थोड़ा कंट्रोल कर लो, क्योंकि इस सीरीज में ना तो वो वाले सीन अच्छे हैं और ना ही इस सीरीज की कोई भी चीज अच्छी है। Relationship counsellor के पार्ट वन को छोड़कर अभी तक हम लोगों को Ullu की तरफ से इस महीने कोई अच्छी सीरीज देखने को नहीं मिली है। भाई ये काफी दुख की बात है, Ullu वाले यहाँ पे कर क्या रहे हैं ये मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। जितनी मर्जी चीख लो चिल्ला लो, Ullu वालों को घंटा फर्क नहीं पड़ता है, तो छोड़िए रहने देते हैं। तो चलिए फाइनली बात करते हैं कि सीरीज की स्टोरी क्या दिखाने की कोशिश कर रही है। तो सीरीज की जो स्टोरी है उसकी शुरुआत होती है एक जूही नाम की लड़की से, जो अपनी माँ के साथ ट्रेन में सफर करके कहीं आउट ऑफ टाउन जा रही है, मतलब अपने स्टेट से कोई दूसरे स्टेट जा रही है। जूही और उसकी माँ को छोड़ने के लिए जूही का बॉयफ्रेंड स्टेशन आता है, फिर दोनों स्टेशन से रवाना हो जाते हैं और ट्रेन चलना स्टार्ट हो जाती है। और उसी समय ठीक एक लड़का बैठता है जिसका इस सीरीज में नाम है नीलेश। ये लड़का भी कहीं सफर के लिए निकला है, लेकिन इस लड़के के सामने एक दिक्कत आ गई है। इसने जो टिकट लिया था उस टिकट में एक सीट नंबर लिखा हुआ था जहां पे नीलेश को जाकर बैठना था, लेकिन ये जो टिकट है वो पानी में भीग जाता है और सीट नंबर सही से पता नहीं चल पाता है। इसके लिए वो जूही और उसकी माँ के पास जाता है और उसे अपनी सारी बातें बताता है कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हो गया है, क्या मैं आपकी बगल में बैठ सकता हूँ। अब भाई यहाँ पे जूही की माँ एकदम ठहरी इनोसेंट, वो कहती है कि ठीक है तुम बैठ सकते हो। ये जो लड़का नीलेश है वो जूही और उसकी माँ के साथ बैठ जाता है। फिर भाई अब यहाँ से शुरुआत होगी टकटकी। दोनों नीलेश और जूही एक दूसरे को खूब घूरते हैं और यहाँ पे दोनों के चेहरे को देखकर पता चल रहा है कि ये लोग दोनों ही एकदम ट्रक में डूबे हैं। दोनों आंखों में आंखें मिलाकर बात करते हैं और लड़के का यहाँ पे इशारा आता है वॉशरूम की तरफ, मतलब चलो वॉशरूम। अब भाई यहाँ पे इस लड़के से लड़की को मिले हुए ठीक से पाँच मिनट भी नहीं हुए हैं और लड़की इसके पीछे पीछे वॉशरूम चल देती है। आखिर ऐसा होता कहाँ पे है? Ullu वालों बेवजह बदनाम मत करो, पहले ही दुनिया बदनाम हो रखी है और ये लोग और भी बदनाम करने पे तुले हैं। सच कहूँ तो ये सीरीज में मुझे जरा भी मजा नहीं आया, लेकिन सीरीज की जिस तरह से एंडिंग थी मुझे देखकर लगा कि सीरीज की जिस तरह से एंडिंग हुई है एकदम परफेक्ट हुई है। लड़की के साथ जो हुआ वो मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा, सीरीज आप लोगों को जाकर देखना होगा, लेकिन सीरीज से ज्यादा उम्मीदें लगाए मत बैठना। ऐसे एकदम से फोर्स नहीं करूंगा कि आप लोग इस सीरीज को मत देखो, इंटरेस्ट है जाकर देखो, लेकिन वो वाले सीन आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो बस इसी के साथ मैं चलता हूं, आपकी क्या राय है ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो टेक केयर, बाय बाय।